नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। आज की वीडियो में हम गुरुवार के दिन किए जाने वाले पांच उपाय बता रहे हैं, जिसे आप आजमाएंगे तो माला माल बन जाएंगे। जी हाँ दोस्तों,
आज के वीडियो में हम आपको हल्दी की गांठ से और हल्दी पाउडर से धन की तंगी दूर करने के, धनवान बनने के, कमाई बढ़ाने के, आर्थिक समस्याएं दूर करने के उपाय बता रहे हैं, जिसे आप प्रयोग करेंगे तो निश्चित ही आपकी कमाई घर बैठे बैठे ही बढ़ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अपनी किस्मत को चमकाने के लिए हल्दी का उपाय कारगर साबित होता है। हल्दी में गुरु ग्रह को मजबूत करने की ताकत होती है और गुरु ग्रह को धन का कारक ग्रह भी माना जाता है। अतः हल्दी के उपाय से भाग्य का साथ भी मिलता है, फूटे से फूटी किस्मत भी चमक जाती है, जिसे व्यक्ति व्यापार नौकरी में उन्नति प्राप्त करता है। हल्दी के उपाय बढ़ते कर्ज से छुटकारा ही नहीं दिलाते, बल्कि करोड़ों के कर्ज में डूबे व्यक्ति को भी करोड़पति बना देते हैं। हल्दी भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की प्रिय वस्तु मानी जाती है। अतः इसके उपाय करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी अपने धन के भंडार अपने भक्तों पर खोल देते हैं, लुटा देते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से अनुरोध करते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को चालू करें, जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहें। आज के वीडियो में हम पांच महत्वपूर्ण उपाय बता रहे हैं। सबसे पहला उपाय है, गुरुवार के दिन सुबह नित्य क्रम से निवृत्त होकर पांच हल्दी की गांठें लेकर एक कटोरी में रख दें और उस कटोरी को माता लक्ष्मी की फोटो के आगे रख दें। अपने घर के मंदिर में माता लक्ष्मी की या विष्णु भगवान की फोटो के आगे रख दें। बाद में थोड़े से गंगा जल में थोड़ी सी केसर डालकर उन हल्दी की गांठों पर यह पेस्ट अर्पण कर दें। बाद में पूजा पाठ करें और हल्दी को भी धूप दीप दिखाएं। बाद में एक पीले वस्त्र में हल्दी को कटोरी में से निकाल कर बांध लें, पीले वस्त्र में बांध लें और तुरंत अपनी तिजोरी में रख दें या दुकान के गले में रख दें। इस उपाय से धन वृद्धि, दुकान में बिक्री में वृद्धि होती है, जिससे आर्थिक तंगी दूर होती है। दूसरा उपाय है, बुधवार के दिन सवा किलो चने की दाल को किसी पात्र में भिगोकर अपने शयन कक्ष में रख दें। बुधवार के दिन रात्रि को। गुरुवार के दिन सुबह उस भीगी दाल में सवा सौ ग्राम, सवा सौ ग्राम हल्दी पाउडर मिलाकर किसी भी पीले रंग की गाय को खिला दें। पीले रंग की गाय को खिलाना ध्यान दें। यह प्रयोग इसी तरीके से चार पांच गुरुवार तक करने से बड़े-बड़े कर्जों से मुक्ति मिलती है और सोचे गए कार्य पूर्ण होते हैं और मनोकामना पूर्ण होती है। तीसरा उपाय है, घर की बाउंड्री की दीवार पर अगर हल्दी की रेखा बना दी जाए तो उस घर में नकारात्मक शक्तियों का प्रवेश नहीं होता है और माता लक्ष्मी का प्रवेश सुगम होता है। चौथा उपाय है, गुरुवार की रात को छह हल्दी की गांठों को मोली से थोड़ी थोड़ी दूरी पर बांधकर माला बना लें।
बाद में रात को अपने सिरहाने रखकर सो जाए। किसी कटोरी में डालकर ये माला अपने सिरहाने रख के सो जाए। शुक्रवार के दिन ये हल्दी की माला सुबह सुबह स्नान करने के बाद किसी पीपल की पेड़ की डाली में टांग कर आ जाए। नीचे नहीं रखना, जड़ों में नहीं रखना, पीपल की डाली में टांग कर आ जाएं। इस प्रयोग से आपकी धन की तंगी, दरिद्रता दूर हो जाएगी। माता लक्ष्मी जमकर धन वर्षा करती है। ये चमत्कारी उपाय है। पांचवा और अंतिम उपाय है, बुधवार के दिन एक तांबे के लोटे में सात साबुत हल्दी की गांठें और चांदी के नाग नागिन का जोड़ा, पांच साबुत सुपारी डालकर बाद में उस लोटे में शुद्ध जल भर दें। फिर उस लोटे के ऊपर एक जटा वाला नारियल रखकर बाद में इस कलश को घर के उत्तर पूर्वी कोने में रख दें। इस प्रयोग से घर में सुख समृद्धि खुशहाली बनी रहती है और बढ़ती रहती है। कई वास्तु दोष भी दूर होते हैं। घर के सारे व्यक्ति कमाने लग जाते हैं इस उपाय से। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता की।